जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में 5 जनवरी को छात्रों के साथ जो कुछ हुआ उसे सारे देश ने देखा। दर्जनों छात्र चोटिल हुए, पुलिस ने मामला दर्ज किया लेकिन कार्रवाई नहीं हुई। JNU के छात्र और टीचर्स फेडरेशन आरोप लगा रहे हैं कि पुलिस जांच के नाम पर गुमराह कर रही है। पुलिस 5 जनवरी के मामले की जगह छात्रों के आंदोलन की जांच में जुट गई है और आज शाम को जब दिल्ली पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो ये आशंका सही भी निकली, जिसमें पुलिस ने लेफ्ट संगठनों को ही पूरे मामले के लिए जिम्मेदार ठहरा दिया। 5 जनवरी को JNU में अचानक ही चीख पुकार मच गई। छात्र जहां छुपने की कोशिश कर रहे थे, यूनिवर्सिटी कैंपस में अचानक दर्जनों नकाबपोश हाथों में रॉड लिए घुस आए। उनके हमले में कई छात्र बुरी तरह चोटिल हुए। कई छात्रों को इलाज के लिए एम्स में भर्ती होना पड़ा। बाद में शुरू हुआ पुलिस में मामला दर्ज कराने का दौर। वैसे तो जब नकाबपोशों ने JNU में तोड़फोड़ शुरू की, पुलिस के पास सूचना तो तभी पहुंच गई थी, लेकिन पुलिस इसे रोकने नहीं पहुंची। अब पुलिस के पैर किसने बांध रखे थे ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है। लेकिन जब घटना के बाद पांच दिन बीत गए और कोई कार्रवाई नहीं हुई तो JNU के छात्र और टीचर्स का सब्र जवाब देने लगा। टीचर्स ने गृह मंत्री को पत्र लिखकर कहा कि इतने बड़े मामले में पुलिस कुछ भी नहीं कर रही है, जबकि छात्रों और टीचर्स को पीटा गया था। JNU छात्र संघ अध्यक्ष आइशी घोष भी चोटिल हुई थी। जब पुलिस घिरी तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने सामने आ गई। पुलिस ने पांच जनवरी की शाम को जो कुछ हुआ उस पर ज्यादा कुछ नहीं बोला, लेकिन उससे पहले जो कुछ हुआ इसके लिए शुरुआती जांच में ही लेफ्ट छात्र संगठनों को जिम्मेदार ठहरा दिया। दिल्ली पुलिस के डीसीपी डॉक्टर जॉय टिर्की ने कहा कि एआईएसएफ, एआईएसए, एसएफआई और डीएसएफ के लोगों ने 3 से 4 जनवरी को JNU के सर्वर रूम में तोड़फोड़ की, जिससे सर्वर पूरी तरह से खराब हो गया और रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया रुक गई। छात्रों ने सरकारी संपत्तियों को भारी नुकसान पहुंचाया है। इसके बाद 5 जनवरी को पेरियार हॉस्टल में जाकर हमला किया। उसके बाद पुलिस वहां पहुंची। हमारी जांच चल रही है, लेकिन इस वक्त तमाम अफवाहें चल रही हैं, जिस कारण से हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ रही है। दिल्ली पुलिस ने 8 छात्रों की फोटो भी जारी की, जिसमें अधिकतर छात्र लेफ्ट संगठनों से जुड़े बताए जा रहे हैं। इनमें से एक नाम आइशी घोष का भी है। वो अलग है कि इस मामले में आइशी घोष भी चोटिल हो गई थी। पुलिस के दावे के तुरंत बाद जवाब देने की बारी आइशी घोष की थी। उन्होंने कहा कि फोटो तो हमारे पास भी बहुत हैं, जबरदस्ती हमारे ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं। संदिग्ध बोलने से कोई संदिग्ध नहीं हो जाता है, उसका सबूत भी होना चाहिए। मुझे न प्रॉक्टर पर भरोसा है और न ही कुलपति पर भरोसा है। इन सबके बीच चिंता इस बात की भी है कि JNU में पढ़ाई कब से शुरू होगी। यूनिवर्सिटी में शांति हो और कक्षाएं चलें, इसे लेकर आज दिन भर एचआरडी मंत्रालय में बैठक चली। पहले JNU के वीसी ने यूनिवर्सिटी की स्थिति बताई और भरोसा दिलाया कि 13 जनवरी से कक्षाएं शुरू हो जाएंगी। बाद में छात्रों के साथ भी चर्चा हुई। ऐसे में सवाल यही है कि छात्रों के अधिकारों का क्या होगा, क्या दबा दी जाएगी उनकी आवाज? DBLIVE की रिपोर्ट।